और ये सात सौ तिरपन सीटें तब तक नहीं होंगी जब तक सेंसस और इलेक्शन नहीं होती। सो ये फुल पॉसिबिलिटीज है कि 2026 तक ये सरकार कंटिन्यू न कर पाए। 210 सीटें बढ़नी है तो ये सात सौ तिरपन सांसद ऐसे तो चुने नहीं जाएंगे, इसके लिए तो चुनाव कराने ही पड़ेंगे। पिछले चुनाव में इन्हीं आठ राज्यों से BJP को 55% सीटें मिली थी। अब इस बेनिफिट का भरपूर फायदा BJP उठाने की कोशिश करेगी। 9 जून को यानी आज PM Modi तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ तो लेंगे, लेकिन जैसे 2014 से 2019 तक और 2019 से 2024 तक सक्सेसफुली अपनी सरकार चलाई, वैसे लगता नहीं है कि 2024 से 2029 तक का सफर तय कर पाएंगे। और इस बात की मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज है कि 2026 में फिर से इलेक्शन हो और इसके एक नहीं चार चार रीजन हैं, जिसमें से एक तो सभी जानते हैं, लेकिन तीन रीजन सबको समझ नहीं आ रहा है। सो वो तीन रीजन की बात करेंगे लास्ट में। पहले बात करते हैं तारा और सितारा की, I mean nitish kumar and Chandrababu Naidu की। narendra modi को बतौर प्रधानमंत्री पांच साल सरकार चलानी है तो उन्हें चंद्रबाबू नायडू और nitish kumar के साथ की जरूरत होगी। वो इसलिए क्योंकि 2014 और 2019 में अपने दम पर बहुमत लाने वाली BJP इस बार 272 का आंकड़ा पार नहीं कर सकी। 543 सीटों वाली लोकसभा में सरकार में बने रहने के लिए कम से कम दो सौ बहत्तर सीटें चाहिए। BJP के पास इस बार 240 सीटें हैं। हालांकि NDA के पास दो सौ बानवे सीटें हैं, जो बहुमत से 20 ज्यादा है। NDA में सबसे बड़ी पार्टी BJP है। इसके बाद चंद्रबाबू नायडू की तेलुगु देशम पार्टी यानी कि टीडीपी है, जिसके पास 16 सांसद है। तीसरे नंबर पर nitish kumar की जदयू है, जिसके पास 12 सीटें हैं। यानी नायडू और नीतीश के पास कुल 28 सांसद हैं। लिहाजा NDA की सरकार बनी रहे, इसके लिए प्रधानमंत्री narendra modi को दोनों का साथ बहुत जरूरी है। लेकिन कितना चलेगा यह कह नहीं सकते और इसे सिर्फ दो मिनट में समझते हैं, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि यहां एक छोटी सी बात पर भी समर्थन वापस हो जाती है। कुछ एक बार तो सरकार ऐसे गिरी जो कि भारत के इतिहास में दर्ज हो गया।
मैं अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति महोदय को देने जा रहा हूं।
सो इसे समझते हैं और उसके बाद तीन और रीजन समझेंगे। देखिए, भारत में गठबंधन की सरकारें कोई नई बात नहीं है। 1952 में हुए पहले लोकसभा चुनाव के बाद से भारत में लगभग 32 सालों तक गठबंधन की सरकारें देखी गई। दरअसल 2014 में जब अकेले भाजपा ने दो सौ बेरासी सीटें जीती, यानी बहुमत के आंकड़े से 10 ज्यादा, तब भारत को 25 साल बाद नई दिल्ली में एक पार्टी की बहुमत वाली सरकार मिली थी। उससे पहले 1984 से 1989 में राजीव गांधी के नेतृत्व में Congress पार्टी ने 541 सदस्यीय लोकसभा में 414 सीटें जीतकर प्रचंड बहुमत वाली सरकार देखी थी। लेकिन 1989 के साथ ही भारत में गठबंधन की राजनीति की शुरुआत हुई। राजीव गांधी के लीडरशिप वाली Congress ने आम चुनाव में अपना जनादेश खो दिया। भले ही Congress अभी भी लोकसभा में एक सौ संतानवे सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी थी। 143 सीटों वाली दूसरी सबसे बड़ी पार्टी जनता दल के नेता बीपी सिंह को भारत के राष्ट्रपति ने सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया। 2 दिसंबर उन्नीस को बीपी सिंह ने भाजपा और कम्युनिस्ट पार्टियों के बाहरी समर्थन से सातवें प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली। हालांकि यह गठबंधन ज्यादा दिनों तक नहीं चला। बीपी सिंह ने 23 अक्टूबर 1990 को अयोध्या में बाबरी मस्जिद स्थल पर जाने के दौरान भाजपा नेता लाल कृष्ण आडवाणी को गिरफ्तार करने और उनके राम रथ यात्रा को रोकने के बिहार के तत्कालीन मुख्यमंत्री लालू यादव के कदम का समर्थन किया, जिसके वजह से भाजपा ने बीपी सिंह सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया। 7 नवंबर 1990 को बीपी सिंह ने विश्वास मत खो दिया। श्री चंद्रशेखर ने चौसठ सांसदों के साथ जनता दल से अलग होकर 1990 में समाजवादी जनता पार्टी का गठन किया। उन्हें Congress आई से बाहरी समर्थन मिला और 10 नवंबर 1990 को वे भारत के आठवें प्रधानमंत्री बने। 21 जून उन्नीस सौ इक्यानवे को उन्हें भी इस्तीफा देना पड़ा जब Congress आई ने यह आरोप लगाते हुए अपना समर्थन वापस ले लिया कि चंद्रशेखर सरकार राजीव गांधी की जासूसी कर रही थी। उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में Congress नेता पीवी नरसिंह राव जनता दल के बाहरी समर्थन से अल्पमत सरकार के प्रधानमंत्री बने और खींचातानी के साथ गठबंधन सरकार ने अपने टर्म के पांच साल पूरे किए। भाजपा के दिग्गज नेता अटल बिहारी वाजपेयी पहली बार 16 मई से 1 जून उन्नीस सौ छियानवे तक तेरह दिनों के लिए अल्पमत सरकार के प्रधानमंत्री बने थे। वाजपेयी के बाद एच डी देवगौड़ा और आई के गुजराल गठबंधन सरकारों के प्रधानमंत्री बने। दोनों ही सरकारें एक साल भी नहीं चली। उन्नीस सौ अंठानवे में इक्कीसवीं लोकसभा के लिए हुए आम चुनाव में किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला। भाजपा को एक सौ बेरासी सीटें मिली, Congress को 114 सीटें मिली, जबकि सीपीएम को 32 सीटें मिली। अटल बिहारी वाजपेयी गठबंधन सरकार बनाने में सफल रहे और 19 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे को उन्होंने 543 सांसदों में से दो सौ बहत्तर के समर्थन से दूसरी बार प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली। लेकिन एक साल बाद एआईएडीएमके द्वारा गठबंधन से अपना समर्थन वापस लेने के बाद वाजपेयी सरकार गिर गई। वाजपेयी लोकसभा में केवल एक वोट से विश्वास प्रस्ताव हार गए और ये स्वतंत्र भारत के इतिहास में पहली बार हुआ था। सितंबर से अक्टूबर 1999 में तेरहवीं लोकसभा के लिए नए चुनाव हुए। भाजपा ने एक सौ बेरासी सीटें जीती, Congress ने 114 सीटें जीती और सीपीएम ने 33 सीटें जीती। 13 अक्टूबर 1999 को वाजपेयी ने डीएमके, टीएमसी, बीजेडी और नेशनल कॉन्फ्रेंस समेत कम से कम 13 गठबंधन सहयोगियों के समर्थन से फिर से प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली। यह पहली बार था कि किसी गैर कांग्रेसी गठबंधन ने 1999 से 2004 तक अपना पांच साल का कार्यकाल पूरा किया। ये तो इतिहास की बात हो गई, लेकिन एन चंद्रबाबू नायडू और nitish kumar दोनों के ही रिश्ते प्रधानमंत्री narendra modi से उतार चढ़ाव से भरे हुए रहे हैं। दोनों ही NDA का साथ छोड़ चुके थे और लोकसभा चुनाव से ठीक पहले ही वापस गठबंधन में शामिल हुए हैं।
ऐसे में जानना होगा कि nitish kumar और चंद्रबाबू नायडू के रिश्ते PM Modi से कैसे रहे हैं। Modi और नीतीश के बीच के रिश्ते काफी पहले से ही उतार चढ़ाव से भरे हुए रहे हैं। नीतीश को डर बना रहता था कि Modi का साथ उनके वोटरों को नाराज न कर दे, इसीलिए 2009 के लोकसभा चुनाव के दौरान nitish kumar ने बिहार में Modi को प्रचार करने के लिए आने नहीं दिया था। इसके बाद 2010 के विधानसभा चुनाव के दौरान भी नीतीश ने Modi को बिहार में प्रचार करने नहीं दिया था। जून 2010 में पटना में BJP के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होनी थी। इससे पहले पटना के अखबारों में विज्ञापन छपे जिसमें narendra modi को nitish kumar के साथ हाथ मिलाते हुए दिखाया गया था। इससे नीतीश इतने नाराज हुए कि उन्होंने BJP नेताओं के लिए डिनर का प्रोग्राम कैंसिल कर दिया था। इतना ही नहीं, इसके बाद नीतीश ने कोसी बाढ़ राहत के लिए गुजरात सरकार से मिला 5 करोड़ रुपए का चेक भी लौटा दिया था। narendra modi और nitish kumar के खट्टे रिश्ते खुलकर 2013 में सामने आए। सितंबर 2013 में BJP ने narendra modi को प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनाया तो नीतीश इससे नाराज हो गए। और अगर देखें तो nitish kumar आज भी अपने आप को पीएम का प्रबल दावेदार मानते हैं। जून 2013 में nitish kumar ने NDA का साथ छोड़ दिया, जबकि BJP और जदयू 17 साल से साथ थे। लेकिन गठबंधन से अलग होने का ऐलान करते हुए नीतीश ने कहा था कि हम अपने मूल सिद्धांतों से समझौता नहीं कर सकते। उन्होंने यह भी कहा था कि उन्हें गठबंधन से अलग होने के लिए मजबूर किया गया। 2014 का लोकसभा चुनाव नीतीश ने अकेले लड़ा। इससे नीतीश की जदयू को खासा नुकसान पहुंचा। हार की जिम्मेदारी लेते हुए नीतीश ने मई 2014 में मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। इसके बाद 2015 का विधानसभा चुनाव उन्होंने लालू यादव की आरजेडी के साथ मिलकर लड़ा था। नीतीश लालू की जोड़ी चल पड़ी और बिहार में जदयू और आरजेडी की सरकार बनी। लेकिन ठीक दो साल बाद ही जुलाई 2017 में nitish kumar ने फिर से पलटी मारते हुए दोबारा NDA में आ गए। NDA में आने के बाद 2019 का लोकसभा चुनाव और 2020 का विधानसभा चुनाव उन्होंने BJP के साथ मिलकर लड़ा। 2020 में बिहार में NDA की सरकार बनी, लेकिन फिर अगस्त 2022 में उन्होंने पलटी मारी और आरजेडी के साथ मिलकर सरकार बनाई। मतलब एक तरह से हम इनको लिफ्टमैन कह सकते हैं, जिसका काम ही होता है लिफ्ट को ऊपर नीचे और नीचे से ऊपर ले जाना। और इसी साल जनवरी में nitish kumar ने यू टर्न लेते हुए आरजेडी का साथ छोड़ा और फिर NDA का दामन पकड़ लिया। थोड़ा Modi और नायडू की दोस्ती भी देख लीजिए। नीतीश की तरह ही Modi और चंद्रबाबू नायडू की दोस्ती भी उतार चढ़ाव से भरी रही है। 2018 तक नायडू की टीडीपी NDA का हिस्सा रही थी। NDA से अलग होने के बाद नायडू की टीडीपी ने मार्च 2018 में Modi सरकार के खिलाफ संसद में अविश्वास प्रस्ताव भी पेश किया था। हालांकि यह प्रस्ताव गिर गया था। 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान Modi और नायडू के बीच कई बार तीखी बयानबाजी भी हुई थी। गठबंधन से अलग होने के कारण PM Modi ने नायडू को यू टर्न बाबू भी कहा था।
तरह प्रोजेक्ट की कुल कीमत बढ़ती जाए, लेकिन ये यूटर्न बाबू के लिए ये टीडीपी के लिए ये पोलावरम प्रोजेक्ट एटीएम है, एटीएम।
इतना ही नहीं, 2002 के गुजरात दंगों के बाद नायडू उन नेताओं में से एक थे जिन्होंने सबसे पहले narendra modi से इस्तीफा मांगा था। तब Modi गुजरात के मुख्यमंत्री थे और गुजरात दंगों के कारण उन पर इस्तीफे का दबाव बढ़ गया था। 2002 के गुजरात दंगों का जिक्र करते हुए 2019 की एक चुनावी रैली में नायडू ने कहा था कि मैं पहला व्यक्ति था जिसने उनका इस्तीफा मांगा था। हालांकि 2019 के लोकसभा और आंध्र विधानसभा चुनाव में हार के बाद नायडू ने कई बार NDA में शामिल होने की कोशिश की थी। माना जाता है कि नायडू ने जो कुछ भी बयानबाजी की थी उसे लेकर Modi टीडीपी को NDA में शामिल करना नहीं चाहते थे, लेकिन एक्टर से राजनेता बने पवन कल्याण Modi और नायडू को करीब लेकर आए और आखिरकार चुनाव से ठीक पहले मार्च में टीडीपी NDA में शामिल हो गई। अब देखिए, सरकार में बने रहने के लिए दो सौ बहत्तर सीटें जरूरी है। BJP की 240, टीडीपी की 16 और जदयू की 12 सीटें मिलाकर दो सौ अड़सठ का आंकड़ा पहुंचता है। बाकी 24 सीटें दूसरी पार्टियों की है। अगर एक भी पार्टी साथ छोड़ती है तो NDA के पास बहुमत तो रहेगा, लेकिन सरकार कमजोर हो जाएगी। अगर टीडीपी साथ छोड़ती है तो NDA के पास दो सौ छिहत्तर सांसद बचेंगे। सरकार बहुमत में तो रहेगी, लेकिन जादुई आंकड़े से कुछ सीटें ही ज्यादा बचेंगी। इसी तरह नीतीश की जदयू अलग होती है तो NDA के पास 280 सीटें बचेंगी। ऐसी स्थिति में NDA के पास ही बहुमत रहेगा, लेकिन सरकार कमजोर और विपक्ष और मजबूत हो जाएगा। लेकिन अगर दोनों पार्टियां साथ छोड़ देती हैं तो NDA सरकार बहुमत खो देगी। टीडीपी और जदयू के पास 28 सांसद हैं और दोनों के जाने का मतलब होगा NDA के पास दो सीटें बचना। अब देखिए, इसी महीने भाजपा नेता और बिहार के उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा ने कहा कि बिहार में अगला विधानसभा चुनाव nitish kumar के नेतृत्व में लड़ा जाएगा। केंद्र में NDA सरकार के अस्तित्व के लिए nitish kumar का समर्थन महत्वपूर्ण हो गया है और आपको पता होना चाहिए कि बिहार में विधानसभा चुनाव अक्टूबर नवंबर 2025 में होना है। अब nitish kumar की हिस्ट्री को देखते हुए यह कहना कि अगर nitish kumar को लगा कि पार्टी उनको उतना वैल्यू नहीं दे रही है या उनके 2025 के लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन में उनके सीएम की कुर्सी को थोड़ा भी रिस्क है, तो एक मिनट की भी देरी नहीं होगी और nitish kumar फिर से बल्ब को छोड़कर बिहार को लालटेन के भरोसे छोड़ देंगे। आई I mean mean, कमल का साथ छोड़कर लालटेन का सहारा ले लेंगे। और इस मैटर पर साथ छोड़ने का प्रॉपर रीजन भी बन रहा है, ड्यू टू सेकंड रीजन। देखिए, 2024 के लोकसभा इलेक्शन में BJP को यूपी और बिहार में सबसे ज्यादा नुकसान हुए हैं और BJP के हर संभव कोशिश रहेगी कि किसी भी तरह से यूपी और बिहार में अच्छा प्रदर्शन करे और अपने इज्जत को बचाए। और इसके लिए BJP यूज करेगी one nation one election card. देखिए, बिहार में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन होना है 2025 में और यूपी में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन होना है 2027 में।
अब सोचिए, अगर वन नेशन वन इलेक्शन कराना है तो किसी स्टेट के डेट को एक्सटेंड करना होगा, तो वहीं किसी स्टेट के डेट को बिफोर करना होगा। सो ये पॉसिबल है कि बिहार के इलेक्शन को एक साल एक्सटेंड करके 2026 में किया जाए और यूपी के इलेक्शन को वन ईयर बिफोर 2026 में किया जाए। अगर देखा जाए तो मैक्सिमम स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन का डेट 2025 से 2028 के बीच ही है और मिड टर्म देखें तो निकलकर 2026 ही आएगा। और इलेक्शन के रिजल्ट को देखते हुए nitish kumar कभी भी कमल का साथ छोड़ सकते हैं। अब अगला कारण बनता है सेंसस। देखिए 2011 के बाद सेंसस होना था 2021 में, बट ड्यू टू कोविड ये पॉसिबल नहीं हो पाया और 2024 में कम से कम अक्टूबर तक सेंसस की घोषणा नहीं होगी। यानी 2025 में सेंसस शुरू हो सकती है जो 2026 में खत्म होगी और जैसे ही सेंसस होगा डिलिमिटेशन की जरूरत होगी जो कि 2026 में प्रपोज्ड है ऑलरेडी। 2026 में भारत की अनुमानित जनसंख्या 1.42 अरब होगी और यह डेटा परिसीमन के लिए इंपॉर्टेंट होगा, जिसमें किसी भी निर्वाचन क्षेत्र की सीमाओं को उनकी जनसंख्या के आधार पर फिर से निर्धारित किया जाता है। और इसीलिए अगर आपने ध्यान दिया होगा तो आपको पता होगा कि नए संसद में 888 सांसद के बैठने की व्यवस्था की गई है। देखिए, अब तक चार परिसीमन आयोग यानी कि डिलिमिटेशन कमीशन का गठन हो चुका है 1952, 1963, 1973, 2002 में। 1981 और 1991 के जनगणना के बाद परिसीमन नहीं हुआ। हालांकि 2001 के जनगणना के बाद यह हुआ, लेकिन सीटों की संख्या में कोई भी वृद्धि नहीं की गई। आपको पता होना चाहिए कि अभी के 543 सीटें 1971 के पॉपुलेशन के हिसाब से डिलिमिटेशन कमीशन बनी थी और उस समय की पॉपुलेशन थी चौवन करोड़ और अभी 2024 में 140 करोड़, यानी लगभग 1971 के कंपैरिजन में लगभग तीन गुना। अब देखिए, लास्ट सेंसस हुई थी 2011 में, उसके बाद होना था 2021 में, जो हुई नहीं। अब चूंकि हर 10 साल में सेंसस होता है, सो टेक्निकली सेंसस अब होना चाहिए 2031 में, बट 2026 में डिलिमिटेशन कमीशन बनना फिक्स्ड है और डिलिमिटेशन कमीशन बिना सेंसस के नहीं बन सकता। सो 2026 के पहले सेंसस कराना जरूरी है। सो 2025-26 के पॉसिबल जनगणना और परिसीमन की प्रक्रिया से लोकसभा सीटों की संख्या 543 से बढ़कर सात सौ तिरपन हो जाने की उम्मीद है, मतलब 210 सीटें बढ़नी है। तो ये सात सौ तिरपन सांसद ऐसे तो चुने नहीं जाएंगे, इसके लिए तो चुनाव कराने ही पड़ेंगे और चुनाव से हिंदी भाषी क्षेत्रों में BJP को जबरदस्त फायदा होगा। नई संसद की लोकसभा में 888 सांसद बैठ सकेंगे। इस बात ने दक्षिण के राज्यों को टेंशन में डाल दिया है। इन राज्यों को डर है कि 46 साल से रुका हुआ परिसीमन जनसंख्या को आधार मानकर हुआ तो लोकसभा में हिंदी भाषी राज्यों के मुकाबले उनकी सीटें करीब आधी हो जाएंगी। परिसीमन के बाद दक्षिण के पांच राज्यों में 42 परसेंट सीटें बढ़ेंगी, जबकि हिंदी भाषी आठ राज्यों की सीटें करीब 84 परसेंट बढ़ जाएंगी, यानी दक्षिण राज्यों के मुकाबले दोगुनी सीटें। पिछले चुनाव में इन्हीं आठ राज्यों से BJP को 55 परसेंट सीटें मिली थी। अब इस बेनिफिट का भरपूर फायदा BJP उठाने की कोशिश करेगी। अगला कारण है महिला आरक्षण। महिला आरक्षण बिल भी बड़ा कारण है 2026 के चुनाव कराने में। महिला आरक्षण बिल की मांग पिछले 27 साल से हो रही है। इस बिल के लागू होने के बाद संसद और राज्यों की विधानसभा में 33 प्रतिशत सीटें महिलाओं के लिए रिजर्व हो जाएंगी। इस बिल के मुताबिक अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों में से एक तिहाई सीटें एस सी एस टी समुदाय से आने वाली महिलाओं के लिए आरक्षित हो जाएंगी। इन आरक्षित सीटों को राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में अलग अलग क्षेत्रों में रोटेशन प्रणाली से आवंटित किया जा सकता है। महिला आरक्षण बिल के अनुसार महिलाओं के लिए सीटों का आरक्षण 15 साल के लिए ही होगा। इस बिल में प्रस्ताव है कि लोकसभा के हर चुनाव के बाद आरक्षित सीटों को रोटेट किया जाना चाहिए। तो ये रिजर्वेशन तब तक नहीं की जा सकती है जब तक सात सौ तिरपन सीटें नहीं हो जाती, और ये सात सौ तिरपन सीटें तब तक नहीं होंगी जब तक सेंसस और इलेक्शन नहीं होती। सो ये फुल पॉसिबिलिटीज है कि 2026 तक ये सरकार कंटिन्यू न कर पाए। इसमें आपको क्या लगता है कमेंट में जरूर लिखें।